Welcome dear student, welcome to Udaan Coaching Academy platform बच्चों। तो अभी हमारा फिजिक्स का lecture number two motion in a straight line बच्चों लेक्चर आज के लिए लेके आए हैं बच्चों। तो बच्चों ये लेक्चर्स में हमने क्या कवर किया, तो ये लेक्चर्स में बच्चों सारे पीवाईक्यू कवर करवाए हैं और ये वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अब ये लेक्चर्स की नोट्स तो मिलेगी और साथ में आपको क्या होगा DPP जो डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम लेक्चर्स के बाद उसकी प्रैक्टिस करना जरूरी है बच्चों। तो आपको यहाँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको क्या होगा, ये लेक्चर्स की DPP मिल जाएगी। तो आपको क्या करना है बच्चों, ये लेक्चर्स के बाद उसके सारी DPP पूरी सोल्व करनी है और इसका उसके आंसर्स भी आपको नीचे वहां पे अगर नीचे मेंशन किए होंगे, और अगर आपको कोई डाउट है तो फिर आपके कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हो। तो बच्चों yes myself Rajan Kotadia बच्चों from Udaan coaching academy start करते बच्चों, धुआंधार क्लास होने वाला है। क्या है, motion in a straight line, JEE NEET PYQ, सारे पीवाईक्यू कवर किया। Lecture number two, lecture number one हमने कवर कर चुके हैं बराबर। तो सेकंड नंबर का लेक्चर बच्चों क्या है, कितने टॉपिक सर होने वाले हैं बच्चों, तो ये सर स्पीड होने वाला है। Okay sir, second point uniform speed, non uniform speed, velocity, uniform velocity. Speed क्या होता है देखिए, स्पीड बच्चों अगर मान लो ए पॉइंट से हमने ट्रैवल करना स्टार्ट किया और बी पॉइंट तक गए बराबर, और ए से बी तक का बच्चों डिस्टेंस डी ट्रैवल किया, कहां क्या ट्रैवल किया, डी ट्रैवल किया, और टाइम लग रहा है टी टाइम लग रहा है। तो स्पीड पूछा ए से बी तक का बच्चों, तो स्पीड बराबर क्या होता है सर, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। ए से बी तक का कितना हमने डिस्टेंस ट्रैवल किया और ए से बी तक कितना टाइम लगा वो, तो डिस्टेंस का सिंबल अभी हमने डी यूज किया, टाइम का सिंबल टी यूज किया, तो स्पीड का ऐसा यूनिट क्या होता है, तो बच्चों स्पीड का ऐसा यूनिट होता है मीटर पर सेकंड। क्या होता है, मीटर पर सेकंड। तो ये distance upon time metre per second हो गया। अच्छा, और अगर इसका डायमेंशन की बात करूं तो बच्चों डायमेंशन क्या होगा, डिस्टेंस है तो क्या होगा, एल करेंगे, एल नीचे टाइम टी वन है, मास कुछ है नहीं तो क्या होगा M zero L one T minus one हो जाएगा। तो डायमेंशन क्या हो रहा है, M one M zero L one T minus one, ये हो गया डायमेंशन हो गया। स्पीड की बेसिक कहानी तुम लोग को बताई। अब देखिए इस स्पीड दो पार्ट में डिवाइड होगा, कौन कौन से दो पार्ट में डिवाइड होगा, स्पीड बच्चों दो पार्ट में डिवाइड होगा, एक तो uniform speed, non uniform speed होता है। ये नॉर्मल बात समझ में आ रही है तुम लोग को। डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड कर देंगे तो आपको क्या मिलेगा, स्पीड मिलेगा बराबर, ए से बी तक का। अगर मान लो सर ए से बी तक का, अगर हम सूरत से बच्चों सूरत से अहमदाबाद तक हम चल रहे हैं, मान लो यहां से ये किलोमीटर 300 किलोमीटर दूरी है और टाइम लगा तीन आवर घंटे तीन टाइम लगा, तो स्पीड पूछा है एवरेज स्पीड, तो 300 किलोमीटर को कितने से डिवाइड करके तीन डी तीन से, तो किलोमीटर पर आवर, तो आंसर क्या है 100 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। ये 100 किलोमीटर पर आवर है स्पीड है, ये किलोमीटर पर आवर में है, इसको कन्वर्ट करना हो मीटर पर सेकंड तो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है, तो देखो वन किलोमीटर पर आवर में कितनी मीटर पर सेकंड आती है बच्चों, five by eighteen metre per second आती है। क्या होगी, five by eighteen metre per second आती है। तो कितने से मल्टीप्लाई करना होगा, फाइव अपॉइंट एटीन से, तो हंड्रेड को फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, नाइन ये फिफ्टी हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ पचास अपॉन नाइन, मीटर पर सेकंड। ये आंसर आ गया स्पीड का, 250 अपॉन नाइन मीटर पर सेकंड, बराबर। ये हो गया स्पीड हो गया। अच्छा, इसके स्पीड दो पार्ट में डिवाइड होगा, कौन कौन सी, एक तो यूनिफॉर्म स्पीड होगी, एक तो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड होगी। ये यूनिफॉर्म स्पीड है, non uniform speed. Uniform speed क्या होता है सर? तो बच्चों यूनिफॉर्म स्पीड ये होता है, देखिए अगर object equal distance equal time में कवर करता है सर, उसको कहेंगे यूनिफॉर्म स्पीड। मतलब क्या हुआ, अगर मान लो ए से बी तक 10 मीटर एक सेकंड में ट्रैवल कर रहा है तो नेक्स्ट 10 मीटर कितने ट्रैवल एक, दस, एक सेकंड में ट्रैवल करेगा, नेक्स्ट 10 मीटर एक सेकंड के अंदर ट्रैवल करेगा, नेक्स्ट 10 मीटर सर एक सेकंड में ट्रैवल करेगा। इसको कौन सी कंडीशन कहेंगे? Uniform speed. अगर डेफिनेशन लिखना हो तो या क्या लिख सकते हैं, if object cover equal distance in equal time interval, उसको क्या कहेंगे? यूनिफॉर्म स्पीड कहेंगे। ये कंडीशन कौन सी पॉसिबल है? तो अगर आपकी सर स्पीड कांस्टेंट होगी तभी ये कंडीशन पॉसिबल है। स्पीड कांस्टेंट होगा तभी ये सर कहानी पॉसिबल है बच्चों। स्पीड क्या होगी? कांस्टेंट होगी तभी यूनिफॉर्म स्पीड पॉसिबल है। तो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड ये बच्चों रियल लाइफ में होता है। रियल लाइफ में क्या होता है सर, अगर हमारी बच्चों ट्रैफिक आएगी तो कंटिन्यूस हमारी स्पीड चेंज होती रहती है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हम कांस्टेंट स्पीड से चल सके, बराबर। तो अगर देखियो ए से बी तक हमने मान लो बच्चों एक सेकंड में 10 मीटर ट्रैवल किया, नेक्स्ट बी से सी तक अभी हमने 5 मीटर एक सेकंड में ट्रैवल कर दिया, और सी से डी तक 20 मीटर एक सेकंड में ट्रैवल करिए, ये कौन सी कंडीशन है? नॉन यूनिफॉर्म स्पीड है। नॉन यूनिफॉर्म देखो 10 मीटर एक सेकंड में काम किया, फिर 5 मीटर एक सेकंड में कवर किया, फिर 20 मीटर एक सेकंड में कवर किया, तो ये कौन सी कंडीशन है? नॉन यूनिफॉर्म स्पीड है। कौन सी कंडीशन है? नॉन यूनिफॉर्म स्पीड है। नॉन यूनिफॉर्म स्पीड मतलब ऑब्जेक्ट की स्पीड कांस्टेंट नहीं होगा। अगर देखो ज्यादा स्पीड से चल रहा होगा तो कम डिस्टेंस, सॉरी ज्यादा डिस्टेंस कम टाइम में कवर कर लेगा, और स्पीड कम होगी तो देखो कम डिस्टेंस कवर, कवर करेगा बराबर टाइम में, तो स्पीड ज्यादा होगी तो क्या होगा, ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगा कम टाइम के अंदर, बराबर। और टाइम तो अभी सब कांस्टेंट ही रखा है हमने, ठीक है, तो ये उतने ही टाइम में ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगा, स्पीड कम है तो कम डिस्टेंस कवर करेगा। तो ये कंडीशन कौन सी कंडीशन है? स्पीड क्या होगी? वेरिएबल होगी। स्पीड क्या होगी बच्चों? वेरिएबल होगी, तब ये कौन, कौन सी कंडीशन पॉसिबल है? नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। और यहाँ पे स्पीड क्या होगी? कांस्टेंट होगी, इसको कहेंगे यूनिफॉर्म स्पीड, इसको क्या कहेंगे? नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। समझ में आ रही बात तुम लोग को? बराबर। ये हुआ uniform speed, non uniform speed. Okay, uniform speed का एग्जांपल देखा, फैन का मोशन। फैन बच्चों जो को इक्वल डिस्टेंस अगर एक नंबर के हो या दो नंबर के ऊपर रखा है तो इक्वल डिस्टेंस ही ट्रैवल करेगा इक्वल टाइम के अंदर, इसको कहेंगे यूनिफॉर्म स्पीड है, ठीक है, ओके। अब उसके बाद देखो बच्चों नेक्स्ट कंडीशन है क्या है सर? Velocity. अब ये क्या होता है Velocity? तो अगर कहानी बताओ तुम लोग को, मान लीजिए Velocity बराबर होता है displacement upon time displacement upon time तुम लोग समझते हो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Starting point and final point के बीच में जो मिनिमम दूरी है उसको क्या कहेंगे? डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। अगर ए पॉइंट से बी पॉइंट से मैं सर्कुलर पाथ में चला हूं, सेंटर ओ था, रेडियस 10 मीटर है और ए से बी तक पहुंचने में मान लो बच्चों 10 सेकंड टाइम लगा है। मेरे को पूछा है इसका स्पीड बताओ, एज वेल एज क्या पूछा है, Velocity बताइए, Velocity बताओ। ओके, स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगा, पाई आर करेगा, क्योंकि ये एक आधा सर्कल होगा तो क्या होगा, पाई आर होगा। टाइम कितना लग रहा है सर, तो टाइम बच्चों 10 सेकंड लग रहा है। रेडियस कितनी दिया है बच्चों, 10 दिया है। ओके, नीचे टाइम 10 10 कट हो गया तो क्या आंसर आएगा, 5 मीटर पर सेकंड हो गया। ये क्या हुई, स्पीड हो गई। अच्छा तो Velocity का पूछा जाएगा तो क्या आंसर आएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होगा। डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, देखो ये कंडीशन में देखो displacement starting point and final point के बीच में मिनिमम दूरी, स्टार्टिंग पॉइंट है ये फाइनल पॉइंट है, ये भी क्या होगा 10 मीटर, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है 20 मीटर हो रहा है। टाइम कितना लग रहा है तो 10 सेकंड लग रहा है, तो 20 बाई 10 क्या आएगा, 10 मीटर पर सेकंड। ये क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट हो गया। ये क्या हो गई, स्पीड हो गई। तो Velocity बराबर क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। इसका एसआई यूनिट क्या होगा, तो एसआई यूनिट क्या होगा, देखो इसका यूनिट होगा बच्चों मीटर पर सेकंड होगा। क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट का यूनिट मीटर है, टाइम का यूनिट सेकंड है, तो मीटर पर सेकंड होगा। अच्छा सर, ओके सर, इसका सर डायमेंशन क्या होगा, तो डायमेंशन सर स्पीड का होता है तो वही डायमेंशन होगा। कैसे बच्चों, देखो डिस्प्लेसमेंट का क्या होगा, मीटर होगा, तो L1 से डिनोट करेंगे, टाइम का क्या होगा, T1 होगा। तो अब बोलो भाई इसका डायमेंशन क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे, तो sir M zero L one T minus one, और बहुत बढ़िया सही जा रहे हो, M zero L one T minus one, ये क्या होगा, डायमेंशन हो जाएगा किसका, Velocity का होगा। तो इसमें भी दो पार्ट है, कौन कौन से, uniform velocity, non uniform velocity. कैसे, अब देखो यूनिफॉर्म Velocity है, नॉन यूनिफॉर्म Velocity, दो पार्ट में डिवाइड हो। जैसे यूनिफॉर्म स्पीड था, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड था, वैसे ही इसमें uniform velocity, non uniform velocity है। अच्छा सर, तो क्या है देखो यूनिफॉर्म Velocity, बच्चों अगर ध्यान देंगे, इफ ऑब्जेक्ट अगर यूनिफॉर्म स्पीड, जो अभी हमने देखा था यूनिफॉर्म स्पीड में क्या देखा था, इक्वल डिस्टेंस इक्वल टाइम में कवर करता है, उसको यूनिफॉर्म स्पीड होता है। तो अब देखो सेम ही चीज कहानी है, इक्वल डिस्टेंस इक्वल टाइम में कवर करता है उसको यूनिफॉर्म स्पीड कहते हैं। तो same way equal displacement equal time में कवर करता है, but in same direction. If object cover equal displacement in equal time interval, अब ए से बी तक चला, अब यूनिफॉर्म स्पीड होती है वो सेम डायरेक्शन में चले उसको कहेंगे यूनिफॉर्म Velocity. सी से डी, अब ये स्ट्रेट पाथ में चला, एक ही डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे मान लो 10 मीटर, ये भी 10 मीटर, ये 10 मीटर, ये टाइम 1 सेकंड, वन सेकंड, तो ये कौन सी है? यूनिफॉर्म Velocity, क्योंकि डायरेक्शन सेम है। Velocity is a vector quantity. Velocity क्या होती है? वेक्टर क्वांटिटी। वहां मैग्नीट्यूड भी है बच्चों और साथ में डायरेक्शन भी है। समझ में आ रही तुम लोगों को भाई? इसमें क्या है? मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों है। किसमें? Velocity में। देखो तो डायरेक्शन कांस्टेंट है, एक डायरेक्शन में जा रहा है और मैग्नीट्यूड भी इक्वल है, तो इसको कहेंगे uniform Velocity। Uniform Velocity, direction भी कांस्टेंट है और मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट है, तो अब यूनिफॉर्म Velocity कहेंगे। तो नॉन यूनिफॉर्म Velocity में क्या होगा? यहाँ मैग्नीट्यूड एंड मैग्नीट्यूड तो एंड डायरेक्शन दोनों कांस्टेंट रहना चाहिए, डायरेक्शन चेंज ही नहीं होना चाहिए और मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट होना चाहिए, तब क्या होगा? यूनिफॉर्म Velocity आएगा। तो नॉन यूनिफॉर्म Velocity में क्या होगा? देखो नॉन यूनिफॉर्म Velocity में बच्चों अगर ऐसा डायरेक्शन भी चेंज होगा या दोनों में से एक भी नहीं है तो हमारा नॉन यूनिफॉर्म हो जाएगा। अल्टीमेट ऐसा है, देख समझो मैग्नीट्यूड इक्वल है, मैग्नीट्यूड इक्वल मतलब कैसा है, मान लो ए से मैं बी गया, बी से सी गया, सी से डी गया और डी से वापिस। अब ये 10 मीटर एक सेकंड में कवर कर दिया, नेक्स्ट 10 मीटर सर एक सेकंड में कवर कर दिया, और नेक्स्ट 10 मीटर एक सेकंड में कवर कर दिया, और वापिस 10 मीटर एक सेकंड में कवर कर चुका। तो पहले ऊपर की डायरेक्शन में जा रहा था बच्चों, फिर इधर चला नॉर्थ में गया, फिर मैं कहा गया ईस्ट में गया, देन क्या साउथ में आया, वापिस वेस्ट में आया। तो देखो डायरेक्शन कंटिन्यू चेंज हो रही है 10-10 मीटर में, तो इसको कहेंगे non uniform Velocity। Magnitude change हो रहा है, मैग्नीट्यूड क्या हो रहा है, सॉरी मैग्नीट्यूड तो सेम है, इस कंडीशन में क्या है मैग्नीट्यूड सेम है सर, मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं आ रहा है, बट चेंज क्या हो रहा है, चेंज क्या हो रहा है, डायरेक्शन चेंज हो रही है, डायरेक्शन देखिए चेंज हो रही है, इसलिए इसको कौन सी कंडीशन कहेंगे, नॉन यूनिफॉर्म Velocity कहेंगे। क्या कहेंगे, नॉन यूनिफॉर्म Velocity। अब दूसरी कंडीशन देखो मैग्नीट्यूड, अब बच्चों देखो मैग्नीट्यूड वो क्या होगा, डायरेक्शन सेम होगी पर मैग्नीट्यूड डिफरेंट होगा। अब डायरेक्शन सेम है, अगर मान लो, अब देखो ए से बी मान लो ये 20 मीटर एक सेकंड में कवर कर लिया, फिर 10 मीटर एक सेकंड में कवर कर लिया, फिर 5 मीटर एक सेकंड में कवर कर दिया। अब देखो डायरेक्शन एक डायरेक्शन में, इस कंडीशन में डायरेक्शन सेम है बट चेंज क्या हो रहा है, मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है सर। ये क्या होगा, मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है और डायरेक्शन क्या है, तो बाय डायरेक्शन क्या बच्चा लोग सेम है, डायरेक्शन क्या हो रही है सेम है, मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, इसलिए इसको कहेंगे नॉन यूनिफॉर्म Velocity कहेंगे। ठीक है सर, समझ में आ रही बात बच्चों? ठीक है, क्लियर है, अभी समझ में आ रही uniform Velocity, non uniform Velocity, speed बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, Velocity बराबर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। ओके, देख लेते फटाफट। चलो स्पीड देखा, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, समझ में आई बात। फिर non uniform speed, uniform speed, equal distance equal time में कवर करेगा। नॉन यूनिफॉर्म स्पीड समझा दिया, अनइक्वल डिस्टेंस इक्वल टाइम में कवर करेगा। Velocity बराबर displacement upon time, velocity is vector quantity, dimension M zero L one T minus one, unit metre per second होगा। Same uniform velocity, non uniform velocity बताइए। अभी देखो पीवाईक्यू कवर करवाया है। सबसे पहले all India pre medical test 2006 का सवाल है। अब क्या दिया है सवाल देखो बच्चों, इसमें वीडियो को आपको पोस्ट करके खुद से ट्राई करनी है। क्या करना है बच्चों, खुद से ट्राई करना है। जितने सवाल खुद से करोगे तभी काम बनेगा, बाकी वीडियो तो चलता रहेगा, तो वीडियो पोस्ट करके खुद से ट्राई करिए। पहला सवाल क्या दिया, car runs at constant speed on a circular track of radius 100 metre. अक्का ओके, सर्कुलर ट्रैक दिया है बच्चों, उसकी रेडियस कितनी दिया है, 100 मीटर दिया है, तो ये 100 मीटर में कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है। अच्छा, एक राउंड घूमने में कितना टाइम लग रहा है बच्चों, 62.8 सेकंड लग रहा है। एक राउंड घूमने में क्या होगा, 62.8 सेकंड लग रहा है। ओके, तो आपको क्या पूछा है, एवरेज स्पीड एंड Velocity बताओ। ओके, सबसे पहले पूछा है Velocity बताइए एंड then पूछा है स्पीड। तो Velocity देखो, एक राउंड घूमेगा तो जहां था वहीं आके रुक जाएगा, तो डिस्प्लेसमेंट कितना कवर करेगा, जीरो कवर करेगा। तो देखो एवरेज Velocity बराबर बच्चों डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होगा, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है यहाँ पे सर, जीरो हो रहा है। टाइम तो कोई भी लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं, पर डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, जीरो हो रहा है। तो जीरो डिवाइड बाय टाइम कितना लग रहा है, तो जीरो के डिवाइड में टी मतलब जीरो ही आएगा, तो Velocity क्या हुई, जीरो हो गई। ओके सर, स्पीड की बात करूं तो बच्चों स्पीड बराबर क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम हो जाएगा। तो डिस्टेंस पूरा राउंड कवर करेगा तो कितना कवर करेगा बच्चों, टू पाई आर करेगा। कितना करेगा सर, टू पाई आर करेगा। तो टू पाई आर डिवाइड बाय क्या होगा, टाइम हो जाएगा। ओके, तो देखो बच्चों टू पाई की जगह 3.14, रेडियस कितनी दी है 62.8, टाइम कितना लग रहा है एक राउंड घूमने में, टाइम लग रहा है 62.8 सेकंड। अच्छा रेडियस 100 है, सॉरी उल्टा कर दिया, रेडियस है यहाँ पे 100 दिया है, टाइम 62.8 है, मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे 3.14, यहाँ बाकी वाला स्टेप इधर लिख देता हूँ, तो 314 628 बच्चों 62.8, इसको सिंप्लीफाई करके आंसर क्या आएगा, 10 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। अब देखो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है बच्चों, जीरो, और ये सी नंबर का हमारा आंसर है बच्चों, प्यारे बच्चों। तो क्या होगा आंसर नंबर क्या लिख देंगे, सी। खुद से करना है, वीडियो पोस्ट करके एक बार ट्राई करिए खुद से। सवाल पीवाईक्यू है बच्चों, प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवाल है, all India pre medical test, NEET की एग्जाम्स का पहले नाम दिया जाता था all India pre medical test, 2006 का सवाल है, सिंपल क्वेश्चन है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हो गया तो देखो आगे लेके चलो, तुम लोग को हो गया डन। चलो नेक्स्ट सवाल क्या दिया है सर, नीट 2023 का सवाल है, रिसेंटली पूछा गया सवाल है। फिर से बताता हूं, मैं साइड में हो जाता हूं, तुम लोग ट्राई करिए बच्चों, खुद से ट्राई करोगे उतना ही फायदे में रहेंगे।
अच्छा अब देखिए vehicle travels half distance with speed v। अच्छा ये ए से बी तक का हाफ डिस्टेंस में डी दे दिया, तो बी से सी में भी क्या होगा, हाफ डिस्टेंस मतलब सी डी का डी रहेगा। अगर यहां से डी है तो बाकी वाला डी, क्योंकि हाफ हाफ है, ये और ये आपस में बराबर है इतना, तो हमने डी और डी ले लिया, तो टोटल क्या होगा, टू डी रहेगा। अब हाफ डिस्टेंस की स्पीड क्या यहाँ पे देखो वी दिया है, स्पीड क्या दिया है, वी दिया है। ओके, यहाँ की स्पीड क्या दिया है, टू वी दिया है, स्पीड क्या दिया है, टू वी दिया है। ओके, टाइम क्या लग रहा है, तो सर टाइम लग रहा है बच्चों, ये सपोज कर दिया, टाइम टी वन सपोज किया और टाइम मैंने यहाँ पे क्या सपोज कर दिया, टी टू सपोज किया। ओके, तो आपको यहाँ पे एवरेज स्पीड पूछा है, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होगा, total distance divide by total time. Total distance ये सपोज किया है तो D plus D, okay sir. Total time यहां का टी वन यहां का टी टू, तो T one plus T two हो जाएगा। Total distance two D, time देखो अब स्पीड बराबर डिस्टेंस, टी वन तो हमने सपोज किया पर ओरिजिनल फॉर्म we के फॉर्म में दिया, तो आंसर किसके फॉर्म में लाना पड़ेगा, वी के ही फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो देखो v बराबर में स्पीड बराबर क्या लिख सकता हूं सर, v बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम टी वन, तो टी वन बराबर क्या बन जाएगा, d divide by v one बन जाएगा। तो टी वन की जगह पे क्या वो d by v one, same way d by क्या होगा, we to होगा। अब देखो ऊपर में से टू डी है, नीचे डी कॉमन निकल गया, तो क्या आएगा one by v one, one by v two. अब डी डी कट हो रहा है तो कट कर दिया सर, ओके। अब नीचे two v one plus v two, नीचे क्या होगा वी वन वी टू हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा तो क्या होगा two v one v two, नीचे क्या होगा v one plus v two. ये क्या आंसर आया हमारा, चेक कर लो कौन सा आंसर है। अब देखो इसमें v one v two, okay उल्टा कर दिया यार, ओके चलो इसमें we to की जगह वो लोगों ने क्या दिया, टू we दिया है, तो ओके बराबर ही जा रहे थे, यहां से थोड़ा चेंज कर देते हैं देखो, ठीक है। तो अब देखो ये टू डी टी वन बराबर ये वी वन वी टू नहीं लेना है, यहाँ पे खाली वी लेना है, डी बाई we और यहाँ पे क्या डी बाई टू वी कर देंगे, ओके। टू डी ये D common, one by v, one by two v, okay D D cut हो गया, ऊपर चलू मैं तो टू, ये एलसीएम क्या हो जाएगा टू वी हो जाएगा, ऊपर का क्या टू बाई वन, ये टू वी इधर आएगा तो क्या होगा four v divide by three, four v divide by three. अब चेक कर लो कौन सा है सर, डी नंबर का है, सही है, ओके। तो डी फॉर दिल्ली बच्चों आंसर सही है हमारा। समझ में आ रही बात तुम लोग को, बराबर जोश में रहना है बच्चों, ताकत लगाएंगे, पूरे सवाल शिद्दत से करने हैं। डी नंबर का हमारा आंसर है फोर वी अपॉन थ्री हुआ, नीट 2023 का सवाल दिया है, ओके। फिर then all India pre medical test 2011 का सवाल है बच्चों, ठीक है सर। क्या करेंगे देखिए, ऑब्जेक्ट सिमिलरली फिर से बताता हूं बच्चों, खुद से ट्राई करो, जितने खुद से करोगे उतने मजा आएगा, उतने क्वेश्चन करने में मजा आएगा। जितने क्वेश्चन खुद से बनेंगे ना उतने में और हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है। बाकी ये छापने का कोई मतलब नहीं है सर। बच्चों सर हम कहते तो छापने में सर एक्सपर्ट है बोलेंगे sir. Particles cover half of total distance with speed v1। अब हाफ हाफ की बात किया तो फिर सेम वे ए से बी तक का डिस्टेंस मैंने डी सपोज कर दिया, ओके, और बी से सी तक का अगेन डिस्टेंस मैंने क्या डी सपोज कर दिया, ओके, ये सपोज किया पार्ट है बराबर। अब जो क्वेश्चन जो फॉर्म में दिया है v1, यहाँ पे क्या दिया v1 है, ओके, और rest of distance is v2, और ये v2 दिया है। अब यहाँ टाइम बच्चों हमने सपोज कर दिया सर, टाइम बराबर लग रहा है बच्चों t1 लग रहा है, और यहाँ पे टाइम लग रहा है t2 लग रहा है। तो आपको एवरेज स्पीड पूछा किसकी, ए और सी के बीच में, जो अभी कर चल रहा था वैसे ही करना है। जो लास्ट क्वेश्चन अगर कर दिया तो ये खुद से कर लोगे, ये क्वेश्चन खुद से कर लोगे। देखो स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो डिस्टेंस क्या होगा d plus d, T one plus T two, ये ऊपर जाएगा टी टू टी हो जाएगा T one plus T two. अब T one and T two की वैल्यू क्या होगी, यहां से देख लो, we one बराबर क्या होगा d divide by T one, तो टी वन बराबर क्या हो जाएगा d divide by V one. Similarly T two बराबर क्या बन जाएगा d divide by V two बन जाएगा। अब ये T one and T two की यहाँ वैल्यू पुट कर देते हम लोग, T one by D by V one, D by V two, two T, ये डी, ये डी कॉमन निकाल दिया बच्चों, ये डी कॉमन निकला, one by V one, one by V two, ये डी डी कट हो गया, okay, V one plus V two, नीचे वी वन वी टू आ गया, ये ऊपर चला जाएगा तो आंसर ये आएगा two V one V two, नीचे V one plus V two. ये आंसर मैच कर लो, किसके साथ मैच कर रहा है बच्चों, ये नंबर सी के साथ मैच कर रहा है, किसके साथ, सी नंबर के साथ। समझ में आ रही बात? तो ये आंसर क्या रहेगा बच्चों, सी नंबर का रहेगा हमारा आंसर, क्या रहेगा प्यारो बच्चों, सी नंबर का रहेगा, ठीक है। 2011 का सवाल है बच्चों, जितने करेंगे उतने मजा आएगा बच्चों, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा सर कि ये क्या एक चीज बता रहे हो, पर यही चीज सच्चाई है बच्चों, यही चीज सच्चाई है। जेईई मेन 2023 का सवाल दिया है। अब जेईई के क्वेश्चन थोड़े ये हाथी सवाल हो गए, वो क्या होगा बकरी सवाल हो गए हमारे, कौन से नीट वाले बकरी सवाल हो गए या हाथी सवाल हो गए, पर इतने भी हाथी नहीं है कोई। देखते हैं, object moves with speed v1 v2 v3 along with A B C D, okay, A से बी तक, बी से सी तक और सी से डी तक, okay, A B B C C D. अच्छा ए बी और बी सी आपस में बराबर है, तो हमने सपोज कर दिया डी है, तो इसको मैं क्या डी दे दूंगा, ओके, और ए से डी तक ए डी बराबर क्या दिया? Three A B A B बराबर तो हमने डी सपोज़ किया, ये क्या हो गया पूरा? पूरा क्या बन गया बच्चों? थ्री डी बन गया। ये थ्री डी में से टू डी निकलेगा तो ये क्या बनेगा? डी बनेगा। ओके, ये क्या बनेगा? डी बनेगा। ओके, अब यहाँ से यहाँ तक का मान लो टाइम हमने सपोज़ किया दिया टी वन, ये टाइम सपोज़ कर दिया टी टू और ये टाइम टाइम सपोज़ कर दिया टी थ्री। अच्छा, अब एवरेज स्पीड पूछा है हमने, ठीक है, एवरेज स्पीड पूछे। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होगा? Total distance divide by total time. Okay, तो यहाँ पे बच्चों average speed equal to total distance कितना हो रहा है सर? तो D plus D plus D क्या हो रहा है? तो सर थ्री डी हो रहा है। क्या हो रहा है? थ्री डी हो रहा है। तो T one and T two ये क्या आ गया सर? टोटल टाइम आ गया। यहाँ से यहाँ तक का टी वन, यहाँ से यहाँ तक का टी टू, यहाँ से यहाँ तक का टी थ्री। ओके, तो थ्री डी। अब T one T two T three तो सबने सपोज़ किया था। यहाँ से यहाँ तक की Velocity क्या वी वन दिया है, ये we to दिया है और we three. तो जो फॉर्म में क्वेश्चन दिया उस फॉर्म में आंसर देंगे। तो T one T two T three की वैल्यू निकाल देंगे। तो वी वन बराबर क्या बनेगा? D divide by T one. तो टी वन बराबर क्या बनेगा? D divide by V one. तो यहाँ पे क्या बनेगा? D divide by V one, D divide by V two और ये D divide by V three. Okay, अब ऊपर नीचे क्या कॉमन निकल रहा है? डी कॉमन निकला है। तो यहाँ पे थ्री डी, डी कॉमन निकाला, one by V one, one by V two, one by V three. तो डी डी कॉमन कैंसिल हो गया। तो देखो नीचे कहानी बच्चों ऐसे कुछ आएगी। तो three one by V one sir, one by V two, one by V three. Okay बच्चों, अब इसको एलसीएम लेना है। V one V two V three का एलसीएम क्या हो जाएगा? तो ये ये ऊपर चला जाएगा three V one V two V three. यहाँ पे वी वन है तो ऊपर क्या आएगा? वी टू वी थ्री. यहाँ पे क्या आएगा? वी वन वी थ्री. यहाँ पे क्या आएगा? वी वन वी टू. अब देख चेक कर लो किसके साथ मैच कर रहे हैं। Three V one V two, तो ये मैच कर रहा है बच्चों, सी नंबर का ऑप्शन सही लग रहा है ये वाला। ठीक है, तो जेईई मेन 2023 का सवाल हो गया बच्चों, समझ में आ रही बात सर? मजा आ रहा है? ओके सर, ठीक है। तो क्वेश्चन खुरते हैं, हाथी सवाल है तो कोई भी नहीं, हम गेंडे हैं। हाथी से क्वेश्चन हाथी है तो हम गेंडे हैं, कोई दिक्कत नहीं, हाथी आ जाए हम गेंडे हैं, कर देंगे सवाल सॉल्व कर देंगे। ओके, नेक्स्ट सवाल क्या दिया है? <coughs> जेईई मेन 2023 का सवाल है, रिसेंटली पूछे गए सवाल है, ट्राई करिए खुद से सर, पानी पी लेते हैं बच्चों। देखो, vehicle travels 4 kilometre with a speed 3 kilometre per hour, another 4 kilometre 5 kilometre per hour. तो आपको पूछा एवरेज स्पीड बताइए। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला बच्चों total distance divide by total time.
तो यहाँ पे अब देखो ए से बी तक का हमने सपोज कर दिया। स्टार्ट यहाँ पे मान लो फोर किलोमीटर दूरी है, ये फोर किलोमीटर है, स्पीड कितनी है थ्री किलोमीटर पर आवर है। बी से सी तक का ये कितना फोर किलोमीटर है और ये कितनी फाइव किलोमीटर पर आवर है। टाइम लग रहा है टी वन लग रहा है, यहाँ पे टाइम टी टू लग रहा है। ओके, अब एवरेज स्पीड पूछा, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होगा, total distance divide by total time. Average speed, okay, total distance क्या होगा फोर प्लस फोर, यहां से यहां तक का time T one plus time T two. Okay, अब यहाँ पे स्पीड क्या होगा थ्री है, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टी वन बराबर क्या बनेगा फोर डिवाइड बाय थ्री आएगा, टी वन आया यहाँ पे। तो सर फाइव बराबर क्या आएगा फोर बाई टी टू, तो टी टू बराबर क्या आएगा बच्चों फोर बाई फाइव आएगा। ये T one and T two आया वो यहाँ पुट कर दो, बस हाँ काम हो गया आपका। तो यहाँ पे बच्चों एट, टी वन में क्या आएगा सर, ये टी वन में फोर बाई थ्री बच्चों, ये फोर बाई फाइव, ये एट, एलसीएम ले लो velocity. Next all India pre medical test 1990 का सवाल दिया है। देखो सेम लेवल के क्वेश्चन आएंगे बच्चों, जितने खुद से करोगे उतने फायदा रहेगा, बस यही मेथड के सवाल आपके आने वाले एग्जाम में रहेगा। Okay, a car travels half distance with speed 40 kilometre, half है तो यहां से यहां तक का हाफ बराबर डी सपोज कर दिया और बी से सी तक का अगेन मैंने हाफ उसको डी सपोज कर दिया। ओके, अब हाफ डिस्टेंस को कितनी स्पीड से कहते हैं 40 किलोमीटर पर आवर। अब देखिए 40 किलोमीटर पर आवर हाफ है, नेक्स्ट रिमेनिंग हाफ कितना है 60 किलोमीटर पर आवर है, ये 60 किलोमीटर पर आवर है। यहां से यहां तक का time sir T one suppose कर दिया, यहां से यहां तक का टाइम टी टू सपोज कर दिया। आपको पूछा एवरेज Velocity, एवरेज Velocity का formula total displacement divide by total time. Okay, अब यहां से इसको 40 किलोमीटर पर आवर डिस्प्लेसमेंट डी है तो यहाँ टाइम टी वन लग रहा है, तो टी वन बराबर क्या आएगा डी डिवाइड बाय 40 होगा। ओके, 60 बराबर क्या आएगा D divide by T two आएगा, तो टी टू बराबर क्या आएगा डी डिवाइड बाय 60 हो जाएगा। टी वन एंड टी टू मिल गया। ओके, अभी यहाँ सोल्व करते हैं, average velocity total displacement D plus D बराबर टू टी हो गया, यहाँ T one plus T two है। Okay, two D, T one की वैल्यू कितनी आ रही है सर, टी वन बराबर बच्चों डी बाई फोर्टी आ रहा है, एक तरफ डी बाई सिक्सटी आ रहा है। अब डी नीचे से कॉमन निकाल दिया, अब यहां से डी बच्चों कॉमन निकाल दिया, सर कॉमन निकाल दिया तो ये हो गया। अब देखो डी डी छम छम हो गया। ओके, अब ये फोर्टी सिक्सटी का एलसीएम क्या हो जाएगा, तो फोर्टी सिक्सटी का बच्चों एलसीएम हो जाएगा 120 हो जाएगा, ये था तो फोर्टी थ्री जा सिक्सटी टू जा, ये ऊपर चला गया तो 240 डिवाइड बाय पांच, दो सौ चालीस फाइव फोर जा ट्वेंटी फोर्टी एट, तो आंसर क्या हुआ forty kilometre, forty eight kilometre per hour. तो कौन सा ऑप्शन है, ये बी नंबर का सर लग रहा है, वही आंसर है बच्चों। ठीक है, सिंपल है, 1999 का, sorry all India pre medical test NEET exam होती थी, उसका एक पुराना नाम था all India pre medical test, NEET का ही सवाल है। ठीक है, सेम वे उसके एक साल बाद का जो बच्चे बॉर्न हुए उसका है, all India pre medical test 1991 का है, ठीक है। अब कार मूव से 200 मीटर, अब देखो डिस्टेंस 200 मीटर कवर कर रहे हैं, first half distance 40 kilometre per hour, remain second half को वी से कवर किया, एवरेज स्पीड 48 आ रही है। तो डायग्राम देखेंगे तो और समझ में आएगा। अच्छा क्या देखे डायग्राम, अब देखो कार को टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल करा है, वो 200 मीटर ट्रैवल करा है, कितना है 200 मीटर ट्रैवल करा है, ओके। बच्चों वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। सर को यहाँ मोटिवेशन मिलता है, अगर आप ऐसे वीडियो लाइक शेयर सब सब्सक्राइब करते रहो तो हमको क्या होगा, मोटिवेशन मिलता है कि भाई कोई ना कोई थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स आ रहा है तो हमें और ऐसे वीडियो बनाने चाहिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने में बहुत एफर्ट लगता है, बहुत बच्चों ताकत लगती है, क्योंकि ये पूरी DPP पूरा आपको ये नोट्स बनानी होती है, फिर रिकॉर्ड करना होता है, फिर एडिटिंग करना होता है, फिर अपलोड किया जाएगा। तो इसमें 6 से 7 घंटे का टाइम बच्चों एफर्ट होता है। तो थोड़ा लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में थोड़ा शेयर कर दीजिए, तो और सर को मोटिवेशन मिलता है कि नहीं है यार अभी अब बनाने चाहिए। अब कार मुंह से distance 200 metre, it cover first half of distance 40 kilometre. अब पहले का हाफ इसको दिए 40 kilometre per hour, first half ये दिए 40 kilometre per hour. Next second half को we speed से दिया है, ओके। तो एवरेज स्पीड आपको दिया है, यहां से एवरेज स्पीड, अब यहाँ टाइम टी वन सपोज कर दिया, यहाँ टाइम टी टू सपोज कर दिया, ओके। अब ये डिस्टेंस डी है, यहाँ तक का डिस्टेंस डी है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस डी है। तो आपको यहाँ से आपको क्या फाइंड करना है, एवरेज, ये we find करना है, बराबर, ओके। एवरेज स्पीड आपको दिया है, एवरेज स्पीड कितनी दिया है देखो, एवरेज स्पीड कितनी दिया है देखो, यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है sir 48 kilometre per hour, okay. Average speed का फॉर्मूला क्या होगा, एवरेज स्पीड बराबर total distance, total distance two D होगा, time T one plus T two हो जाएगा, T one plus T two हो जाएगा, ओके। एवरेज स्पीड 48 है, ओके, ये टू डी है, टाइम टी वन कहां से निकाले, इधर से, तो 40 kilometre per hour distance D divide by T one, तो टी वन बराबर क्या आएगा, टी वन बराबर D divide by forty, T one बराबर डी डिवाइड बाई फोर्टी। ये तो हमारे पास है नहीं अभी, उसके बाद की बात करेंगे टी टू, टी टू नहीं है, बराबर, टी टू नहीं है, ओके। एक काम करते हैं, टी टू की जगह क्या पुट करते हैं, अब देखो ये वी अननोन है, तो वी बराबर distance D divide by T two, तो टी टू बराबर क्या आएगा, डी डिवाइड बाई क्या आएगा, वी आएगा, ओके। अब हमको क्या फाइंड करना है, वी फाइंड करना है बच्चों, तो 48 ऊपर में से टू डी, नीचे में से डी कॉमन निकाल दिया, तो one by forty plus one by V, D D cut हो गया, क्या आएगा two, one by forty plus one by V, तो 48 बराबर, ये थोड़ा जगह कम हो रही है, थोड़ा दूसरा पेज यूज कर लेते हैं, 48 इक्वल टू क्या आंसर आया देखो, 48 बराबर two, 48 इक्वल टू टू, नीचे फिर क्या दिया था one by forty plus one by V, ये हो जाएगा 24 इक्वल टू 40, ये एलसीएम v प्लस 40 या 40 v आ गया, 40 v कहाँ चला जाएगा तो ऊपर चला जाएगा, तो 24 इक्वल टू 40 v, यहाँ पे बच्चों v plus 40, v plus 40, okay. अब यहाँ पे एलसीएम ले ले, तो इसको इस तरह मल्टीप्लाई में भेज दिया, 24 v plus 40 equal to हो जाएगा सर 40 v हो जाएगा, ओके। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करो 24 v 960 इक्वल टू 40 v, ये हो जाएगा 16 v 960, तो v बराबर 16 सिक्स ninety L six, sorry v बराबर हो जाएगा 960 अपॉन 16 60, आंसर क्या आएगा 60। तो v का आंसर क्या आ रहा है 60, कौन सा नंबर का, ये नंबर का, सी नंबर का लग रहा है, ओके। तो c बराबर क्या आएगा ये किलोमीटर पर आवर, तो आंसर क्या हुआ 60 किलोमीटर पर आवर हुआ, ओके। मजा आ रहा है सर, करते चलो आगे बढ़ते चलो सर, मजा आ रहा है। केवीपीवाई का 2017 का सवाल दिया है, ओके। अ पर्सन गोस, अब देखो समझ में आ रही है बात तुम लोग को, ऐसा हो तो वीडियो को पोस्ट करके थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, क्योंकि लेक्चर्स तो बच्चों कंटिन्यू चलता रहेगा ऐसे बराबर। तो अब देखो person goes from a P to Q covering one third of distance with a 10 kilometre per hour, okay. अब टोटल वन थर्ड है, पी से क्यू तक की <coughs> ये डी, क्यू से आर तक डी, आर से एच तक D, one third one third one third, ये D D D, okay. P से क्यू तक का दिया है, क्या दिया 10 किलोमीटर पर आवर दिया, यहाँ का क्या 10 किलोमीटर पर आवर दिया स्पीड, ओके। नेक्स्ट सर क्या दिया है, नेक्स्ट बच्चों 20 किलोमीटर पर आवर दिया है, ओके सर, यहाँ से 20 किलोमीटर, और नेक्स्ट क्या दिया है 60 किलोमीटर पर आवर दिया है। तो आपको क्या पूछा बच्चों, एवरेज स्पीड पूछी। अब ये खुद से कर लोगे, इसमें करवाने की जरूरत नहीं है। Total distance D plus D three D divide by T one T two, यहां से यहां तक का टी वन सपोज किया, यहां से टी टू सपोज किया, यहां से टी थ्री सपोज किया, तो 10 किलोमीटर बराबर D divide by T one, तो टी वन बराबर क्या आएगा डी डिवाइड बाई क्या आएगा 10 आएगा। सिमिलरली टी टू बराबर क्या आएगा डी डिवाइड बाई 20 हो जाएगा। टी थ्री बराबर क्या होगा डी डिवाइड बाई 60 हो जाएगा। Okay, average speed, average speed में टोटल डिस्टेंस कितना हो रहा है, तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा सर थ्री डी हो रहा है। Time T one plus T two plus T three, okay three D. T one क्या आ रहा है, तो टी वन बराबर डी बाई टेन आ रहा है, okay yes. Next one is D by twenty, next one बच्चों is T by sixty, and here LCM is a D, sorry common is a D, then 1 by 10 plus 1 by 20 plus 1 by 60, D D cancel and 3, LCM is a 20 60, LCM is a 60, LCM is a 60, okay. Then 10 6 जा 23 जा 61 जा, here 60 in a numerator 360 6 10 0 0 छम छम 63 जा 18, तो answer is 18 kilometre per hour. Answer is a 18 kilometer per hour. Yes sir, your our answer is a right.
JEE main 2022 का सवाल, car covers a distance AB with a speed one third of velocity v1, okay, second v2, last v3, okay, relation दिया है, ओके, देन आपको फाइंड करना है Velocity of car। अब देखिए ए से बी तक का वन थर्ड वन थर्ड ले सबको, डी, ये डी और ये डी सपोज कर दिया, ये डी है और ये डी है और ये डी, ओके ठीक है, यहां तक ओके। अब ए से बी तक की ऐसा वी वन, अब देखो यहां तक ये वैल्यू की वैल्यू क्या दिया है, वी वन दिया है, ये वी वन दिया है, okay, one third with second one third को यह वी टू दिया है and last one is V three आपको दिया है, ओके वी थ्री दिया है। वी वन बराबर इलेवन आपको दिया है, ये क्या दिया आपको eleven metre per second, okay. V two बराबर क्या दिया, देखो वी टू बराबर टू वी वन है, तो यहां पे हम इलेवन रखे तो इलेवन टू जा क्या बन जाएगा, ये ट्वेंटी टू बन जाएगा। वी थ्री बराबर थ्री वी वन, जो वी वन है उसका तीन गुना है, तो ये क्या बनेगा थर्टी थ्री मीटर पर सेकंड बन जाएगा, ओके। यहां से यहां तक का टाइम टी वन दिया है, ये टाइम टी टू दिया है एंड टाइम टी थ्री दिया है, ओके। तो आपको क्या पूछा, एवरेज Velocity बताइए, ओके। तो एवरेज Velocity का फॉर्मूला क्या होगा, total displacement divide by total time. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है यहाँ पे, D plus D plus D. Total time क्या हो रहा है, T one plus T two plus T three. अब ये तीनों डी है तो क्या हो गया, थ्री डी हो गया, ओके। अब T one T two T three की वैल्यू निकालनी तो वी वन बराबर क्या होगा, D divide by T one, तो टी वन बराबर क्या आएगा, D divide by D one, D, D कितना दिया है तो वो तो सपोज क्या है ये ग्यारह आएगा, okay. D divide by twenty two आएगा, D divide by thirty three आएगा, ओके। अब ऊपर थ्री डी है, नीचे डी कॉमन निकल रहे हैं, तो वन बाई ग्यारह, वन बाई बाईस, one by thirty three. LCM कितना हो जाएगा, तो ये ऊपर वाला लिख रहा हूं यहाँ पे एलसीएम थ्री, ये थर्टी थ्री इलेवन, सॉरी ये एलसीएम सिक्सटी सिक्स लिया हमने, क्या लिया सिक्सटी सिक्स, इलेवन सिक्स जा ट्वेंटी थ्री थ्री जा एन थर्टी, ये सिक्सटी सिक्स ऊपर चलाएगा, तो यहाँ पे थ्री इंटू सिक्सटी सिक्स, नीचे क्या हो गया six plus three nine eleven, eleven six जा सिक्स, सिक्सटीन थ्री जा एटीन, एटीन कौन सा नंबर का, डी नंबर का है सर, एटीन कौन सा डी नंबर का है, ओके। कौन सा है, जेईई मेन 2022 का सवाल दिया है, ओके। एकदम थोड़ा ट्विस्ट करके पूछा, पर कंसेप्ट बहुत बढ़िया कंसेप्ट दिया। देखिए, a horse rider cover half distance with speed five metre per second. अच्छा देखो, ए से मान लो ट्रैवल करना स्टार्ट किया, यहां बी तक हाफ डिस्टेंस पर डी सपोज कर दिया, ओके। उसकी स्पीड क्या दिया तो सर फाइव मीटर पर सेकंड दिया, ओके सर, ओके। अब B remaining part of distance, अब ये डी है तो दूसरा भी क्या होगा, डी रहेगा। Remaining part of distance we travel दस metre per second for half time.
रिमेनिंग पार्ट जो डिस्टेंस है उसका भी डिस्टेंस डी है, उसके दो हाफ पार्ट में टाइम कवर किया। यहाँ का टाइम मान लो टी सपोज कर दिया, यहाँ पे भी क्या कर टी सपोज कर दिया। रिमेनिंग पार्ट है दो पार्ट में डिवाइड, डिस्टेंस जैसा नहीं बोला है। Remaining part of distance with travel 10 metre second half time, मतलब यहाँ की 10 मीटर पर सेकंड है, ओके, हाफ टाइम के लिए, एंड अदर 15 मीटर पर सेकंड वो भी हाफ टाइम के लिए, ओके। यहाँ का डिस्टेंस मान लो डी वन सपोज कर दिया, यहाँ पे क्या होगा डी वन सपोज कर दिया यहाँ पे, और यहाँ पे क्या आएगा डी टू सपोज कर दिया, तो डी बराबर क्या होगा D one plus D two हो जाएगा, ओके ओके। और एवरेज स्पीड क्या दिया, एक्स बाई सेवन दिया है, ओके। अब यहाँ से एक रिलेशन मिलेगा, देखो एवरेज स्पीड का formula total distance divide by total time होगा, ओके। ठीक है, अब देखो यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे लगाओ मैं फॉर्मूला, तो वी वन दस मीटर पर सेकंड है, डिस्टेंस क्या डी वन है, टाइम क्या लग रहा है टी लग रहा है, ठीक है, ओके। डिस्टेंस अब यहाँ को 15, अब यहाँ पे 15 मीटर पर सेकंड डिस्टेंस क्या डी टू है, टाइम टी टू लग रहा है, ओके, टी लग रहा है, तो डी वन बराबर क्या आएगा टेन टी हो जाएगा, डी टू बराबर क्या आएगा फिफ्टीन टी हो जाएगा, तो टोटल डिस्टेंस क्या हुआ हो जाएगा तो ट्वेंटी फाइव टी, क्योंकि डी बराबर क्या हो रहा है, डी बराबर आपका है D one plus D two, क्योंकि ये डिस्टेंस तो डी है, ये तो डी वन डी टू हमने सपोज किया था, टाइम इक्वल है पर ये अलग अलग हो सकता है, तो डी पुट कर दिया, तो डी बराबर क्या हुआ ट्वेंटी फाइव टी, डी बराबर मेरा मिला ट्वेंटी फाइव, डी बराबर ट्वेंटी फाइव टी आया, ओके ठीक है, ओके। अब यहाँ पे मान लो टाइम मेरा लग रहा था T one, time T one लग रहा था, ओके। तो देखो अब एवरेज स्पीड का फॉर्मूला लगा था, एवरेज स्पीड बराबर यहाँ लगा देते हैं, एवरेज स्पीड बराबर total distance divide by total distance क्या D plus D, two D आ गया। टोटल टाइम यहाँ का T one plus T two, T one क्या आएगा देखो five metre per second D divide by D T one, तो टी वन बराबर आएगा डी बाई फाइव आ गया, टी वन बराबर आएगा D by five, total D by five plus T two बराबर क्या आएगा यहाँ का देखो ये टी बराबर क्या है D divide by twenty five है, यहाँ का टी और टोटल टाइम क्या लग रहा है इतने पार्ट का टू टी, ये टी और ये टी, तो टोटल क्या टाइम लग रहा है टू टी लग रहा है, टू टी लग रहा है, तो two into D by twenty five, तो two D divide by twenty, तो total time two D by twenty five, ठीक है, तो two D divide by twenty five आ गया, ठीक है। अब देखो डी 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 कॉमन निकल गया, टू डी डी बाहर निकल दिया, one by five plus two by twenty five, ये डी डी कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे टू एलसीएम के, अब देखो ये पार्ट हो जाएगा, तो यहाँ का इधर कर देता हूँ, देखो अब देखो तो टू एलसीएम क्या होगा ट्वेंटी फाइव रहेगा, फाइव फाइव जा, तो ट्वेंटी फाइव ऊपर चला गया फिफ्टी बाई सेवन आया, ये हमारा fifty by seven average speed आया। वो लोगों ने क्या दिया average speed x by seven दिया है, वो लोगों ने एक्स बाई सेवन दिया है। हमारा सोल्व किया क्या आंसर आया fifty by seven, seven seven cut गया, एक्स की वैल्यू पूछी तो एक्स बराबर क्या आ रहा है फिफ्टी आ रहा है, तो आंसर कौन सा होगा डी नंबर का रहेगा, ओके ठीक है, सही जा रहे हैं, ओके। नेक्स्ट सवाल क्या दिया है देखो बच्चों, आईआईटी 1992 का जेई का सवाल है 1992 का सवाल दिया, क्या दिया है, सेम मेथड का ये खुद से ट्राई करना है बच्चों। Particles moving in a straight line half distance with speed 3 metre per second. अच्छा, हाफ डिस्टेंस बच्चों मान लीजिए ए से बी तक का हमारी स्पीड कितनी है, 3 मीटर पर सेकंड है, ओके 3 मीटर पर सेकंड है। Other half distance with cover equal time interval is 4। अब देखो ये सेम मेथड का ये है, इक्वल टाइम है, दो टाइम इक्वल कर दिया डी और ये डी, डिस्टेंस क्या अभी जो अभी किया लास्ट क्वेश्चन उसके मेथड ये खाली वैल्यू चेंज है, डी ये डी होगा, ठीक है, और ये हाँ ए बी डी, ये भी क्या डी है, ठीक है, और डी है, ओके इक्वल टाइम। अब इसकी क्या दिए 4.5 मीटर पर सेकंड है, 4.5 मीटर पर सेकंड दिए, ये क्या दिया है 7.5 मीटर पर सेकंड दिया है, ओके। यहाँ की क्या डी वन है, डी वन है, यहाँ का क्या डी टू है, तो D one plus D two. अच्छा अब 4.5 इज इक्वल टू देखो यहाँ 4.5 इक्वल टू डी वन अपॉन क्या आएगा टी आएगा, तो देखो डी वन बराबर क्या आएगा 4.5 टी आ जाएगा। सिमिलरली डी टू बराबर क्या आएगा 7.5 टी आ गया। तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, दोनों का सम करेंगे D one plus D two, सात चार ग्यारह बारह टी आ गया। टोटल डिस्टेंस क्या होगा बारह टी हो गया, ओके। अब यहाँ पे हमको क्या एवरेज स्पीड निकालनी है, यहाँ की बात करो बच्चों, ओके। तो यहाँ पे, यहाँ पे मान लो टी वन टाइम लग रहा है, टी वन हमने सपोज किया टाइम किया टी वन है, तो थ्री बराबर डी बाई टी वन, तो टी वन बराबर क्या आएगा डी डिवाइड बाई थ्री आ गया, ओके। एवरेज स्पीड का इधर नहीं, अब एवरेज स्पीड क्या रहेगा, एवरेज स्पीड क्या होगा, देखो एवरेज स्पीड बराबर total distance divide by total time. Total distance यहां से यहां तक का डी और इधर का भी डी, मतलब टू डी हो गया। टाइम क्या लग रहा है T one plus T two लग रहा है, ओके ठीक है, ओके। अब टू डी, ओके। अब देखो यहाँ पे, ठीक है, अब देखो यहां से यहां तक का देखो टी टोटल टाइम यहां से यहां तक का क्या टू टी टाइम है, टू टी टाइम है, तो टू टी टाइम, ओके। तो टी बराबर मेरे पास यहां से यहां तक टी टू बराबर अगर मैं ऐसे लिख सकता हूँ, यहाँ टाइम, यहाँ टाइम टी टू है, ये टी टू टाइम बच्चों, यहाँ पे क्या टी टू टाइम है, तो टी टू बराबर क्या होगा देखो टू टी, और टी की वैल्यू है मेरे पास क्या है, टी की वैल्यू डी बाई ट्वेल्व है, अल्टीमेट क्या आएगा डी बाई सिक्स हो जाएगा टी टू बराबर, okay. Two T, T one बराबर डी बाई थ्री, ये डी बाई सिक्स हो गया, डी डी कट हो गया, one by three one by six, LCM आ गया यहां से यहां तक का ऊपर देखो तो two six plus three eighteen हो गया, ये ऊपर चला गया तो क्या thirty six divide by nine मतलब फोर आंसर आएगा। फोर कौन सा है, ये वाला ए नंबर का रहेगा। तो देखो आंसर बच्चों रहेगा ए नंबर का रहेगा ए।
ठीक है, सही जा रहे हैं बच्चों। तो अभी नेक्स्ट क्लास में आगे टॉपिक लेक्चर चलूंगा। ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसके वीडियो लेक्चर्स की नोट्स तो मिलेगी, साथ में क्या होगा पी दूसरे DPP रहेगा, तो तुम लोगों को खुद से सोल्व करना है बच्चों, बराबर। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब अगर वीडियो आपको सही लगा तो बच्चों आपके फ्रेंड्स में शेयर करिए, बराबर, और मैक्स टू मैक्स पहुंचाने की कोशिश करिए, तो हमको भी ताकत मिलेगी नहीं बच्चों का रिस्पॉन्स अच्छा है तो हमको और मेहनत करनी चाहिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने में बच्चों काफी मेहनत लगती है। पूरा आपको प्रेजेंटेशन बनाना होता है, लेक्चर्स नोट्स करना होता है, वीडियो एडिटिंग करना होता है, तब आप तक मिलता है, बराबर। तो बच्चों नेक्स्ट, पर अगर आपका रिजल्ट सही आ रहा है, आपको रिस्पॉन्स सही आ रहा है, तो ये मेहनत, आपकी मेहनत के सामने हमारी मेहनत कुछ नहीं है बच्चा। ऐसे मिलते रहे, मिल के मेहनत करते रहेंगे और रिजल्ट अच्छा लाते रहेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं बच्चों, तब तक के लिए लड़ते रहिए, पढ़ते रहिए बच्चों, खुश रहिए।